हुआ हलो फ्रेंट्स वेलकम बाग तो मैं चानल मैं हूँ आपका होस्ट एंदोस डॉक्टर मनूज आपका नॉलेज फ्रेंट दोस्तों इस चानल पर हम लोग बात करते हैं आपका प्यार इस चानल को मिल रहा है उसके लिए बहुत बहुत शक्रिया दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं बात करने वाला हूँ एक ऐसी समस्या के बारे में जिससे हिंदोस्तान ही नहीं दुनिया का हर दूसरा व्यक्ति कहीं न कहीं परिशान है मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों हेर फॉल की हेर फॉल एक ऐसी समस्या है चो 13-15 साल के बच्चे से स्टार्ट होती है और वो जब तक आप जिन्दा रहते हैं तब तक आपके साथ रहती है और बहुत बार तो ऐसा होता है कि यह हमारे डिप्रेशन हमारे कॉन्फिदेंस को औ क्या अपने आइने में देखना पसंद नहीं करते हैं दोस्तों क्या किया जाए क्या आयुरवेद कहता है क्या नाच्रो थेरेपी कहती है इनहीं सभी कोई आच्छा में इस वीडियो के अंदर डिसकस करेंगे क्योंकि बालों का जढ़ना जो समस्या अगर रोक दी जाए तो यूज करके अब बहुत अच्छे से अपने बालों के जढ़ने को कुछ ही महीनों के अंदर मैं महीने शायद जादा बोड़ रहा हूं कुछ ही हफ्तों के अंदर अपने हेर फॉल को रोक लेंगे तो चले दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को और समझ लेते हैं दोस्तों नीम एक ऐसा इंग्रीडेंट है जिसको आयुरुवेद में बहुत महीमा की गई है आयुरुवेद के अंदर नीम को बहुत ज़ादा बेनेफिशल बताया गया है क्योंकि इसके अंदर एंटी बैक्टेरियल, एंटी जर्मिसाइडल और एंटी माइक्रोबाइल ए नीम की आप उन्हें इस्तमाल करें तो लगबग आपको 60-70 पतियां नीम की ले लेनी है नीम हमारे आसपास में बहुत इसली अवेलेबल होता है और बहुत असानी से आप उसे तोड़ करके अपने घर में ला सकते हैं तो लगबग 60-70 पतियां ले लीजिए और लगबग 200 200 ml पानी एक स्टील के बरतन में आप रख करके इन नीम की पतियों को डाल करके अब गरम कर लीजिए जैसे ही आप 5-7 मिनट के लिए इसे गरम करेंगे आप दिखेंगे कि जो पानी का जो रंग है वो हलका हरा होने लगा है क्योंकि अब उस रंग के अंदर उसके अंदर नी 800 ml रह जाएगा आप देखेंगे कि आप जो यह पानी है यह पूरा हरा हो चुका है इसके अंदर से जो आपने पत्तियां डाली थी उन्हें छान करके अलग कर लीजिए और यह जो हरे रंग का जो पानी है इसे अलग कर लीजिए अब आपको जो तीसरा जो इंग्रीडेंट लेना है उसे भी आयरोवेथ में बहुत महिमा की गई है वो है अलवेरा जिसे हिंदी में घ्रत कुमारी खा जाता है अलवेरा का प्लांट हमारे घर के आसपास बहुत easily available होता है उसमें से आप इसको च्छान करके इसका जेल निकाल लीजिए जैसे ही आप इसका जेल निकाल जो बहुत जादा गाड़ा होगा ना बहुत जादा पतला होगा क्योंकि गरत कुमारी या ऐलोविरा की वज़ा से इसमें गाड़ा बना जाएगा और आप देखेंगे कि यह जो पाक आपका बना है आपको इसे बालों की जड़ों में लगाना है तो अच्छे से पहले अपने बाünd कोई भी माइलड य्यूजँज कर लिना है मैं हमेशा आपको डी हइड्रेशन शंपूु से जोज़ेस्ट करता हूँ जिसका लिंक मैं आपको जरूरी है पर याद रखें कि जो conditioner है वो आपके बालों की जड़ों में नहीं जाना चाहिए लगाना है जिससे कि आप बालों की नंदर जो dryness आगई है जो फ्रीजीने सागई है उसे भी control कर सकें दूस्तों इस pack को आप हफते में कम से कम दो बार और और उम जादा जादा तीन बार ज़रूर लगाएं इसे आप कम से कम तीन से छे महीमें तक लगाएं क्योंकि जो नाच्रल चीजे होती हैं अम उस्लो काम करती हैं लेकिन सबसे अच्छी बात है कि इनका कोई side effect नहीं होता तो अगर कोई side effect नहीं है अगर इनसे कोई problem नहीं हो रही इनमें कोई पैसा नहीं लग रहा तो क्यों हमें इन्हें इस्तमाल करने के लिए बहुत जादा सोचना पड़ता है तो जरूर इस्तमाल कीजिए और जो प्रकरती ने जो आपको अद्भुद जो उपहार दिये हैं पेड़ पौधों के रूप में उनका फायदा उठाए और फायदा नहीं उठाना है सिर्फ दोस्तों उन्हें उगाना भी है उन्हें इन्वाइरमेंट है उसे भी खुबसुरत बनाना है और उसे खुबसुरत आप और हम मिलकर के बनाएंगे तो चले दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आज के इस वीडियों से आपके बहुत जादा हेल्प हुई होगी अगर हेल्प हुई है तो इस वीडियो को शेयर करें त Dr. Manoj. Thank you so much. Bye bye. Love you all.